फिल्मों में जया बच्चन अलग और असल जिंदगी में अलग, और इन दिनों मीडिया के बीच में जब भी जया बच्चन को देखा है तो गुस्से में ही देखा है। भले ही कैमरा हो, भले ही संसद हो, जया बच्चन गुस्से में ही रहती है। आज तो जया बच्चन संसद में एक मिनिस्टर से ही भिड़ गई। ये मिनिस्टर यूपी को लेकर तारीफ कर रहे थे कि कैसे यूपी ने कितने अच्छे प्लान्स बनाए हैं आगे चलकर और बहुत कुछ डेवलप किया है। पीयूष गोयल की मैं बात कर रही हूँ, जो कि ग्रेटर नोएडा की 156 एकड़ ज़मीन के बारे में बात कर रहे थे कि कैसे इस ज़मीन पर बहुत सारी इंडस्ट्रीज आने वाली है, डेवलपमेंट का काम शुरू हो गया है, रोड्स बन गई है। इसी बीच जया बच्चन ने पीयूष गोयल को टोका और कहा, सीधी बात करो, ये इधर उधर घुमा के बात मत करो, साफ-साफ पॉइंट पर बात करो। तो ये बात करने के बाद पीयूष गोयल ने डिटेल में बताया कि आखिर ग्रेटर नोएडा में ये जो जमीन ली गई है उस पर क्या कुछ होने वाला है। उन्होंने बताया कि यहाँ पर मेगा सिटी आने वाली है, इसके लिए पावर लाइंस लेने की तैयारी हो गई है, रोड्स बनने वाली है और पूरी ये जगह डेवलप होने जा रही है। लेकिन जया बच्चन इन डिटेल से नाखुश नजर आई और उनका सवाल वही रहा कि गवर्नमेंट जो है वो पारदर्शिता नहीं रख रही है, पूरी बात खुलकर नहीं बता रही है, आधा अधूरा शेयर कर रही है। इसी बात को लेकर जया बच्चन आज संसद में भड़कती नजर आई। ये जया बच्चन वही हैं जिन्होंने कुछ समय पहले बॉलीवुड इंडस्ट्री के ड्रग्स, नेपोटिज्म, इनसाइडर आउटसाइडर वाली बात पर खुलकर पॉइंट पर बात नहीं की थी और इस पूरे इंसिडेंट को डिस्क्राइब करते हुए कंगना और रवि किशन पर तंज कसते हुए कहा था कि ये ऐसे लोग हैं जो जिस थाली में खाते हैं उसी में छेद करते हैं। तब जया बच्चन ने भी पॉइंट पर बात नहीं की थी, उन्होंने भी इधर-उधर ही बात की थी।